मान यूफ सभापती जी भारत अत्यंद प्राचीन और महान रास्ट है पांच जार साल से तो ज्यादा ग्यात इतिहा से हमारा जब दुनिया के विक्सित रास्टों में सब्विता के सूरी का उदनी हुआ था तब हैं हमारे यहां वेदों की रिचाएं रच्दी गई थी हमारे यहां रिचियों ने का एकमसद विप्रा बहुदा बदनती सत एक विद्वान उसको अलग-अलग तरीकों से कहते हैं इस चर्चा को मैंने इसी रूप में लिया है लक्ष एक है किसानों का कल्यान प्रयत्ने करेंगे कि सारे सुझाओं को समाहित करते हुए आगे बढ़ें लेकिन मानी उपसभापती जी जितना हमारा रास्ट्र प्राचीन है उतनी हमारी खेती भी प्राचीन है हजारों साल पहले से भारत में किर्शी होती रही है हमने बच्पन में कई पौरानी के संदर्ब पड़े हैं जब रिसीवी बच्चों को सिख्षा देते थे गुरुकुल में तब भी उनके पास खेती होती थी और हमारे उस समय के बच्चे सीखते भी थे पढ़ते भी थे और करते भी थे इस किर्शी को इसी भाव से लेकर हम कैसे किसानों के लिए बहतर काम कर सकते हैं उसका हम प्रित में करेंगे मानि उफ सबहत दीजी मैं तो सीधे सीधे अपनी बात कहना चाहता था लेकिन जब चर्चा का प्रारम हूँ हमारे विद्वान मित्र सुर्जेवाला जी ने किया तो उनने थोड़ा छेड़ दिया मानि उफ सभापती जी हम किसी को छेड़ते नहीं है लेकिन अगर कोई छोड़ दे छेड़ दे तो फिर छोड़ते भी नहीं उसलिए मैं वहीं से आरंभ करना चाहता हूँ बैत और होता वो आज यहां उपस्ठित होते मानि उफ सभापती जी उनको याद भी आए तो सकुनी याद आए सकुनी चोपग चक्रव्यू और इन सारे सब्दों का संबंध्य अधर्म से जाकी रही भावना जैसी प्रभुमूरत देखी तुन पैसी सकुनी मतलब छल धोखे और कपट के प्रतीक थे चोपड में तो धोखे से हराया गया था और चक्रव्यू मतलब फेर वाया और नहीं घेर के मारना अब कांग्रेस को क्यों चक्रव्यू सकनी चोपड यह याद आते मानि उपसभापती जी जब महाभारत काल में हम जाते तो हमें तो भगवान स्री कृष्ट ने याद आते हैं यदा यदा ही धर्मस्य गिलानी रभवती भारता अव्युत्थानम धर्मस्य तदात्मानम स्डाम्यम परित्रानाय साधुनाम बिना सायच दुसक्रताम धर्म संस्थाप नार्थाय संभवाबी यूगे यूगे हमको तो कनिया याद आते जब जब धर्म की आनी होगी अधर्म बढ़ेगा पाप बढ़ेगा अत्याचार अनाचार बढ़ेगा तब तब धर्म की रक्षा और अधर्म के नास के लिए मैं बाहर बाहर आऊंगा ये भगवान स्री कृष्ट ने कहा था लेकिन अनीती और अधर्म किसने किया ठगी किसने की बाननी उपसभापती जी कांग्रेस के डी अने में ही किसान विरोध है मैं ये कहना चाहिए ये आसने आसने प्रारंब से ही कांग्रेस की प्रात्विताएं गलत रही है हमारे प्रथम प्रधान मंत्री स्वर्गी पंडि जवालाल नहरू जी मैं उनका आदर करता हूँ लेकिन भारती परंपरा खेती के बारे मैं उसका अंदर बहा नहीं किया रूस गये वहाँ से एक मॉडल देख के आए और कहा कि रूस का माडल लागू करो भारत रत्न चौधरी चरंड सिंग जी ने का ये नहीं हो सकता भारत की किर्सी की परिस्टियां बिलकुल अलग है प्राच पिता हैं कि अब थी उपसा भापती जी शत्रा वरस तक उन्होंने प्रधान मंत्री जी के पत को सुझोबित किया तक तब क्या हो दा था अमेरिका से पी-ल-480 चड़ा हुआ लाल गे हूं भारत को खाने पे विवस और मजबूर होना पर दो मानी उपसा भापती जी स्वरगी इंद्रा जी के सब है मुझे अच्छी तरह याद हम छोटे थे उस समय किसानों से जवरदस्ती लेवी वसूली का काम होता था जवरदस्ती लेवी वसूली जाती थी अगर दो कंटल भी है तो एक कंटल देखके जाओ बिंडे खोद दिया जाते थे रखवा अनाज उठा लिया जाता था भारत आत्मिर भर नहीं हुआ स्वर्गी राजीपी ने भी बात जरूर की उन्होंने बात अवस्य की एगरिकल्चर प्राइस पॉल्सी की लेकिन किसानों की आए बढ़ाने के लिए कोई सार्थक कदम नहीं उठाए यहां तक कि मानियूप सभापती जी उदारी करण का प्रारम भुआ स्वर्गी नर्समाराव जी मनमोहन सिंग जी उस समय बित्तमत्री थे एकर उस समय भी क्रिसी से जुड़े ओध्योगों को डी लाइसेंसिंग नहीं किया गया क्योंकि प्राथ्वित्ता गलत थे और मानियूप सभापती जी 2004 से 2014 के बीच की मैं क्या बार्ट करूं उस समय ये भारत जो प्राचीन और महन रास्ट है जिसने दुनिया को ग्यान का प्रकास दिया था उस समय घोटालों के देश के रूप में दुनिया में जाने जाने की तू जी थ्री जी फॉर जी मानियूप सभापती महोदाए और तब भारत की राजनीती में आप धहर से सुने तब भारत के राजने तिक छित्रिच पर उद्य हुआ एक दैदी पिमान सूरी का जिसने सारे देश को आसार विस्मास से भर दिया उनका नाम था नरेन समोट कांग्रेस की प्राथविक्ताएं गलत थी मोदी जी के नेतरत में प्राथविक्ताएं बदलने का काम और खेती के लिए मानिय अद्दक्ष जी हमारी छे प्राथविक्ताएं में आपके सामने निवेदन करना चाहता हूँ छे प्राथविक्ताएं नमबर एक उत्पादन बढ़ाना नमबर दो उत्पादन की लागत घटाना नमबर तीन उत्पादन के ठीक दाम देना और नमबर चार और नमबर चार प्राकिर्टिक आपदामे ठीक राहत की रासी देना नमबर पाच किर्षी का विवदी करन खेती में बैल्यू एडिसन सभापती जी आने वाली पीडियों के लिए भी धर्ती सुरक्षित रहे इसलिए प्राकरते खेती को बढ़ाबा देने का प्यास सुविचारे धंग से ये भारती जन्ता पार्टी की सरकार, NDA की सरकार खेती का रोड में बना के काम कर रही है कल क्या रहे थे हमारे मित्र, बजट के जिक्र कर रहे थे बजट कम कर दिया गया मानी पुपसा भापती महोदय, ये बताना चाहता हुआ किरसी के लिए बजटी आवंटन, 2013 और 2014 में था केवल 27,663 करोण रुपया 2024 में ये बढ़कर हो गया एक लाग 32,470 करोण रुपया और ये केवल किरसी में भाग का है सिवराज सिंग चोहान ने आज कोंग्रेस की लंका लगा दी और संसत भवन में कोंग्रेस की सारी पोल पटी खोल दी कैसे क्या लगता है आपको किसांओं बिजे भी के राज में ज्यादा खूस है या फिर किसान कोंग्रेस के राज में ज्यादा खूस थे आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं दोस्तों आप हमारे चैनल को सपोर्ट कर देजिए लाइक, सेर और कमेंट कर देजिए मिलते हैं आप से अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई धन्यवाद जै हिन जै भारत